हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Moto G eighty four five G phone में आप लोग bluetooth keep stoping problem को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन में जो है ब्लूटूथ आप लोगों ने कनेक्ट करके रखा है, लेकिन यहाँ पर कनेक्ट करते ही या ब्लूटूथ को ऑन करते ही आपके फ़ोन में bluetooth keep stoping problem देखने को मिल रहा है गाइस, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व करोगे, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। bluetooth keep stoping problem को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिस्टम का, तो इस सिस्टम के ऑप्शन पे Click कीजिए। Click करने के बाद रीसेट ऑप्शंस का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर Click कर दीजिए। Click करने के बाद देख सकते हैं reset WiFi mobile and Bluetooth का ऑप्शन होगा, इस पर Click करेंगे। रीसेट सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, रीसेट सेटिंग्स पे Click करेंगे और आपका फ़ोन का जो भी पासवर्ड और पैटर्न है उसको डाल दीजिए। डालने के बाद फिर से रीसेट सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, फिर से रीसेट सेटिंग्स पे Click कर देंगे। Click करते ही आपका जो ब्लूटूथ का सेटिंग्स होगा वो रीसेट हो जाएगा और आपका जो bluetooth keep stoping problem है वो भी ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है गाइस, तो यहाँ पर और एक ऑप्शन है गाइस ऐप्स का, सेटिंग्स में देख सकते हैं। तो इस ऐप्स के ऑप्शन पे Click करेंगे, सी ऑल ऐप्स का एक ऑप्शन होगा, सी ऑल ऐप्स पे Click कर देंगे और यहाँ पर देख सकते हो ऊपर की तरफ एक थ्री डॉट ऑप्शन होगा, थ्री डॉट पे Click करेंगे। शो सिस्टम का ऑप्शन होगा, शो सिस्टम पे Click कर देंगे। ऐसा करते ही आपको यहाँ पर एक ब्लूटूथ का ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, देख सकते हैं ये रहा। तो इस ब्लूटूथ के ऑप्शन पे Click कर दीजिए। स्टोरेज एंड कैची का एक ऑप्शन होगा, इस पर Click कर दीजिए और यहाँ पर देख सकते हैं क्लियर स्टोरेज का एक ऑप्शन है, क्लियर स्टोरेज पे Click करेंगे और ओके पे Click कर देंगे। ऐसा करते ब्लूटूथ का जो भी डाटा होगा, कैची फाइल्स वगैरह होगा, वो सब यहाँ पर से क्लियर हो जाएगा और आपका जो bluetooth keep stoping problem है वो भी ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Moto G eighty four five G phone में bluetooth keep stoping problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।